नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि जो नोटिस जारी किया गया है वो क्या है, वो ज़रा हमें समझा दीजिए। तो देखिए, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी की तरफ से ये जो नोटिस आप लोगों को देखने को मिल रहा है, यहाँ पे कार्यालय आदेश के अनुसार जो सूचित किया जाता है, प्रति कुलपति के आदेशानुसार सूचित किया जाता है कि टीडीसी part 1 परीक्षा 2022 सत्र 2021 से 24 एवं टीडीसी part 3 परीक्षा 2022 सत्र 2019 से 22 के छात्र एवं छात्राओं के सभी प्रायोगिक विषय की प्रायोगिक परीक्षा का आयोजन डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा मुजफ्फरपुर दिनांक 13/2/2023 से 17/2/2023 के बीच जो है कराया जाएगा। यानी कि जो भी ऐसे छात्र छात्राएं part 1 2021 से 24 के हैं और उनके सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल की परीक्षा होती है, अगर आपका छूट गया है कोई से भी विषय का, तो आपको जगन्नाथ मिश्रा में जाकर के 13 से 17 तारीख के बीच अपना प्रैक्टिकल परीक्षा देना रहेगा। साथ ही साथ जो भी part 3 के स्टूडेंट 2019 से 22 सेशन के हैं, अगर आपका कोई part 3 का प्रायोगिक परीक्षा छूट गया है, नहीं दे पाए किसी कारणवश, तो आप 13 से लेकर के 17 फरवरी तक जा कर के जगन्नाथ मिश्रा कॉलेज में अपनी परीक्षा दे सकते हैं। लेकिन इसके लिए कुछ शर्तें रखी गई हैं। विश्वविद्यालय अंतर्गत आने वाले जितने भी महाविद्यालय हैं, वैसे छात्र छात्राएं जिनका प्रायोगिक परीक्षा छूट गया है, तो वो सारे छात्र छात्राएं जो सम्मिलित हो सकते हैं इस प्रायोगिक परीक्षा में। इसके लिए जो है 500 रुपये शुल्क आप लोगों को जो है जमा करने रहेंगे प्रत्येक विषय के लिए। यहाँ पे एक चीज़ आप देखिए कि प्रति विषय लिखा गया है, यानी आपका अगर मान लीजिए कि कोई एक विषय का छूट गया प्रैक्टिकल, तो आपको 500 रुपया देना पड़ेगा। अगर दो का छूटा है तो 1000 देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से सब्जेक्ट वाइज आपके जो है लेट फाइन पाँच पाँच सौ रुपये सब्जेक्ट के अनुसार आपसे लिए जाएंगे। उसके लिए एक चालान कटेगा, एक चालान जो है उस कॉलेज में रहेगा, एक चालान आपके पास भी रहेगा और बाकी सारी डिटेल्स जो है वो यूनिवर्सिटी को भेजी जाएगी। तो आप में से जो भी ऐसे छात्र छात्राएँ जो कि 2021 से 24 में हैं और जो कि 2019 से 22 में है, अगर आपका कोई भी प्रायोगिक परीक्षा छूट गया है यानी प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन छूट गया है, तो जगन्नाथ मिश्रा कॉलेज में जाना है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज नहीं हो रहा है, जितनी भी बिहार यूनिवर्सिटी की कॉलेजेस हैं उन सभी की जो प्रायोगिक परीक्षा है, यानी जो भी छात्र होंगे, चाहे वो वैशाली डिस्ट्रिक्ट के ही क्यों ना हो, वो जगन्नाथ मिश्रा कॉलेज में जाकर के अपनी जो है प्रैक्टिकल की परीक्षा 13 से 17 फरवरी के बीच देंगे। बाकी आगे जो है आप लोग आ, समझ सकते हैं कि क्या करना है नहीं करना है, जिनका भी छूटा है वो जाइए। और जो 2021 से 24 का जो रिज़ल्ट है वो फरवरी के आखिरी हफ्ते में प्रस्तावित है, तो रिज़ल्ट भी जो आ सकता है। और part 3 का रिज़ल्ट जो है 15 अप्रैल तक जारी किया जा सकता है, जो भी 2019 से 22 सेशन के हैं। तो अगर आपका और भी कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करिए। तब तक के लिए मैं चलता हूँ, धन्यवाद।